आज हमें लेथ ब्रश पर काम करना है। ZBrush में एक लेथ ब्रश होता है जिसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, जितने भी सर्कुलर या राउंडेड थ्री मॉडल होते हैं उनको हम आसानी से जनरेट कर सकते हैं, बना सकते हैं। और फिर जब बेस मेस हमारी रेडी हो जाती है तो हम फिर उसके ऊपर स्कल्प्ट कर सकते हैं, डिज़ाइन डाल सकते हैं जिससे हम फाइनल मॉडल बना पाएँ। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, उसके लिए एक बेस की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ से चलते हैं। जब भी आपको लेथ ब्रश पे काम करना है हमेशा आपको क्या करना है, एक प्लेनर क्रिएट करना है, एडिट क्लिक कर देना है और इसको पॉलीमेश थ्री डी में कन्वर्ट कर देना है। जब ये पॉलीमेश थ्री डी में कन्वर्ट हो गया तो आपका ब्रश यहाँ पर अब काम कर सकता है। तो आपको बी प्रेस करना है, बी फॉर ब्रश, एंड जैसे बी आ गया आपको सी प्रेस करना है। सी की कैटेगरी में देखिए आपको यहाँ मिलेगा curve lathe brush, ये इसका आइकन है। आ, इससे पहले के सेशन में क्लास में हमने कर्व ब्रश को यूज़ किया है, जिसने वीडियो नहीं देखा आप देख सकते हैं। तो आज हम ये कर्व लेथ को यूज़ करेंगे। इसको क्लिक कर देना है यहाँ से। जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो आपका ब्रश है वहाँ पर देखिए आपको एक आइकन मिल गया है लेथ ब्रश का। अब इसको यूज़ करना है। तो देखिए इसको यूज़ करने के लिए क्या करना है, हमें एक कर्व यहाँ से डिज़ाइन करना है। कैसा भी आप डिज़ाइन कर सकते हैं। हम यहाँ फ्लावर वेस्ट टाइप का एक कुछ कर्व बना सकते हैं। आपको याद ये रखना है कि जो उसकी आ, ये ब्लैक एंड रेड कलर की जो लाइन दिखाई दे रही है बिल्कुल वर्टिकल स्ट्रेट होनी चाहिए। अगर आप ऐसा आ, कर पाते हैं तो देखिए आपको ये थ्री डी मॉडल मिल गया, बड़ी आसानी के साथ में थ्री डी मॉडल मिला है। अब आप चाहते हो कि आ, इसमें कुछ मॉडिफाई करना है तो ध्यान रखना ये जो वर्टिकल लाइन है इस पर कभी आप चेंजेस मत करना, आपको इस कर्व में चेंजेस करने होंगे। तो आप यहाँ पर क्लिक कर सकते हो एनी टाइम। तो देखिए यहाँ पर आप ये कुछ भी शेप बना पा रहे हो, जैसे यहाँ पर देखिए ऐसा शेप बना, पर ये देखिए थोड़ा सा तिरछा हो गया है, थोड़ा सा डायगोनल शेप में आ गया है। तो हम अंडू करते हैं। हमें क्या करना है, यहाँ पर स्ट्रोक में जाना है और यहाँ पर देखिए कर्व मोड के अंदर ऑप्शन मिलेगा आपको lock start and lock end का। तो इन दोनों को ऑन कर देना। इससे क्या होगा कि यहाँ पर देखिए ये वर्टिकल लाइन जो पड़ी है इसका ऊपर जो सर्कल दिखाई दे रहा है ये स्टार्ट पॉइंट है और ये यहाँ पर एंड पॉइंट, दोनों लॉक हो गए हैं। जिससे क्या होगा कि जब हम इस कर्व को मॉडिफाई कर रहे होंगे, जिससे उसके कर्व्स में कुछ शेप्स आ रहे होंगे, ये इससे क्या होगा कि ये दोनों जो पॉइंट हैं वो अपनी जगह स्टेबल रहेंगे, तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ अपना काम कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर अब इससे हम कुछ नया मॉडिफाई करके शेप जनरेट कर सकते हैं। तो हम कर रहे हैं, इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है आपके अकॉर्डिंग जो शेप चाहिए वैसा शेप बनाने में। तो आई थिंक कि यहाँ पर हम कर रहे हैं। आप लोग जब खुद से करोगे तो आप लोगों को और अच्छा समझ में आएगा कि ये किस तरह से काम कर रहे हैं। तो लेट्स की ये एक शेप हमने बनाया एंड फाइनलाइज कर दिया ये शेप हमने। आपको थोड़े से वेरिएशन करने इसमें, तो आप वापस से स्ट्रोक में जा सकते हैं। यहाँ पर देखिए इलास्टिक का एक ऑप्शन आ रहा है, इसको क्लिक कर देंगे। इलास्टिक का मतलब होता है जैसे ये प्लास्टिक होती है ना, उस तरह से ये स्ट्रेच हो रहा है। ये देखिए ये काफ़ी स्ट्रेच कर दिया, मतलब ये स्ट्रेच कर दिया, कुछ नए शेप्स बना रहे हैं, नए कर्व्स बीच में आ रहे हैं। ये देखिए एक कर्व ये आ गया, एक और ये उठा लेते हैं इस तरह से, फिर से ये इन कर देते हैं, फिर से ये नीचे उठा लेते हैं और ऊपर, इस तरह से। तो आप थोड़ा सा आ, इसके इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं ज़्यादा अच्छे से। आ, यहीं पर एक ऑप्शन और मिलता है आपको, अगर आप इलास्टिक नहीं करना चाहते, लिक्विड करना चाहते हैं, तो लिक्विड से क्या होगा, देखिए थोड़ा सा और आसानी से आप शेप बना सकते हैं एकदम सिंपल वे में। तो आप दोनों ऑप्शन यूज़ करके देखोगे आपको समझ में आएगा। लेट्स हमारा जो मॉडल था वो हमने फाइनल कर दिया है कि ये हमें कुछ बनाना था, राइट। अब बारी है कि ये मॉडल जो है इस प्लेनर के साथ आया है, क्योंकि ये प्लेनर हमने इसलिए लिया था, बिना इसके हम नहीं बना सकते थे लेथ, तो प्लेनर लेना ज़रूरी था। तो अब ये बाद में जब मॉडल बन गया, प्लेनर को हटाना भी है, कैसे हटेगा, तो आप सब टूल में जाएंगे, यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा split. split के अंदर आप देखोगे split unmasked point, split masked point, दोनों ऑप्शन में से किसी एक पर क्लिक कर देना। तो आप देखोगे अपने सब टूल में ये दो लेयर अलग अलग बन गई, एक प्लेनर की लेयर है और आपके लेथ वाले ब्रश की एक लेयर बन गई। प्लेनर लेयर को आप चाहो तो डिलीट कर सकते हो या इसको हाइड कर सकते हो। डिलीट अगर करना है तो उस लेयर को आपको सिलेक्ट करना है, नीचे डिलीट का ऑप्शन मिलेगा और आप डिलीट कर सकते हो। Now finally you have got your lathe model, base model आपका यहाँ पर रेडी हो गया है। अब इसके साथ आपको स्कल्पटिंग करना है तो आपको इसके डिवीजन्स बढ़ाने पड़ेंगे। कंट्रोल डी से इसके डिवीजन बढ़ा सकते हो, टू और थ्री टाइम्स फोर टाइम्स हमने क्लिक करके इसके डिवीजन बढ़ा लिए। नाउ इसके ऊपर स्कल्प्ट करना है आपको। तो आप स्कल्प्ट करने के लिए क्या करें, क्योंकि ये सर्कुलर है तो हम क्या करेंगे, ट्रांसफॉर्म में सिमेट्री ऑन कर लेंगे एंड वाई पे क्लिक करेंगे और रेडियल सिमेट्री ऑन करेंगे। यहाँ पर रेडियल सिमेट्री को बढ़ा देते हैं, आई थिंक फोर्टीन कर देते हैं। नाउ जिससे क्या होगा कि ये जो यहाँ पर आप ब्रश के स्ट्रोक दे रहे हैं ये फोर्टीन स्ट्रोक जनरेट हो जाएंगे ना। पर ये थोड़ा सा साइड में जा रहा है, हम क्या करेंगे, ये देखो यहाँ से हम क्या करेंगे, इसका होम बटन आ रहा होगा, नॉर्मल स्टैंडर्ड ब्रश यूज़ करते हैं और यहाँ स्ट्रोक में जाके आप ड्रैग रिएक्ट सिलेक्ट करेंगे, अल्फ़ा में जाके कोई भी डिज़ाइन आप यहाँ से ले सकते हैं। लेट्स की यहाँ पर ये स्टार वाली डिज़ाइन लेते हैं, इससे आप Sculpting कर सकते हैं। हम यहाँ पर देखिए स्कल्प्ट हो रहा है, राइट, ये इस तरह से ये थोड़ा सा आप ये इंटेंसिटी को बढ़ा सकते हो ज़्यादा, ताकि यहाँ पर देखिए फिर से हम ऑल्ट के साथ में कर रहे हैं, ये इस बार से डेप्थ में जा रहे हैं नीचे, आ, ये बन गया। उसके बाद ये कभी भी एनी टाइम आप चेंज कर सकते हैं। हम इस बार ये सर्कल यूज़ कर रहे हैं, कि अल्फ़ा आप चेंज कर रहे हो बारी बारी से, तो अल्फ़ा जैसा भी होगा वो डिज़ाइन आपको वहाँ पर वैसी बना करके देगा। तो यहाँ पर देखिए ये कुछ अजीब से, तो हम अल्फ़ा की यूज़ करके हम जल्दी से कुछ बना लेते हैं। ये देखिए आपको जैसा चाहिए वैसा लीजिए, हम अपने अकॉर्डिंग यूज़ कर रहे हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग जैसा भी अल्फ़ा लेंगे वैसा यहाँ पर आपको मॉडल मिलेगा। लेट्स ये वाला शेप यूज़ करते हैं एंड काफ़ी अच्छा आ रहा है, काफ़ी रॉयल सीन आ रहा है यहाँ पर देखिए ये।
काफ़ी अच्छा आ रहा है, वेरी गुड। सो इस तरह से आ, इसके जगह पर हम और भी यूज़ कर सकते हैं कुछ चीज़ों को, जैसे ये देखिए। एंड आप बदल बदल के बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं। लेट्स ये वाला भी शेप एक बार देखते हैं कैसा लग रहा है। ये काफ़ी अच्छा शेप है। अगर हम और चेंज करते हैं वेरिएशन में, ये एरो लाइक कुछ यूज़ करना चाहते हैं, ये ये भी अच्छा लग रहा है। ये देखिए, तो आपने बहुत जल्दी इस पर स्कल्प्ट कर लिया है। नीचे बेस पे अगर कुछ स्कल्प्ट करना है तो उसके लिए भी आप जल्दी से कुछ सिलेक्ट कर सकते हैं। लेट्स की यहाँ पर आ, ये सर्कल आ रहा है, इसको यूज़ करते हैं तो ये काफ़ी अच्छा सर्कल आ रहा है। ये देखिए, ये डिज़ाइन, और इधर से आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा यूज़ कर लिया ना। अगेन जब हमारा ये कंप्लीट हो जाएगा तो you need to apply the material. तो यहाँ पर मटेरियल पे क्लिक करके आप कुछ भी मटेरियल यहाँ पर लगा सकते हैं, जो भी आपको बेस्ट लगता है मटेरियल। कोई मेटल वाला मटेरियल यूज़ करते हैं, आई थिंक ये वाला एक बार देखते हैं। देखिए काफ़ी शानदार आपका आउटपुट आ गया ये। तो आपने विद इन ए मिनट आपने बहुत ही अच्छा मॉडल बना लिया है। आ, क्योंकि ये सर्कुलर है तो सर्कुलर कोई भी मॉडल अगर हमें बनाना है तो नो डाउट कि हम लेथ को यूज़ करके हम बना सकते हैं बहुत ही आसानी से। देखिए थोड़ा सा ये बड़ा रॉयल सा लग रहा है एक मटेरियल, तो इस मटेरियल को हम यहाँ पर रखते हैं। काफ़ी अच्छा मटेरियल है ये, बहुत ही अच्छा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, कमेंट करना अगर आपको लगता है किसी टॉपिक पर वीडियो आपको चाहिए। Thank you.